व्हाट्सअप गाइज, उस टाइप की फोटो को एडिट करने के लिए सबसे पहले आप लोग को लाइटरूम ऐप को ओपन करना होगा। और जैसे ही आप लोग इस वाले ऐप को ओपन कीजिएगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सिंपल से नीचे साइड में प्लस के आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। कर लेने के बाद आपकी गैलरी की सारी फोटोज आप लोग के सामने शो हो जाएगा। तो जिस भी फोटो को आप लोग को एडिट करना है उस फोटो को आप लोग सिंपल से क्लिक करके और नीचे साइड में ऐड वाले आइकन पे क्लिक करके ऐड कर लीजिएगा। कर लेने के बाद इस वाले आइकन पे क्लिक करके ऑल फोटोज में आइएगा और अपनी फोटो को यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। कर लेने के बाद आपका फोटो यहाँ पे एडिटिंग के लिए तैयार हो चुका और आपका भाई बहुत ही आसान तरीका बताने वाला इस फोटो को एडिट करने का और वीडियो के एंड में कैसे आप वन क्लिक में फोटो को एडिट करेंगे ये भी आपका भाई बताने वाला है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। चलिए पहला स्टेप स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए साइड में एडिट के आइकन पे क्लिक करेंगे। कर लेने के बाद सबसे पहले यहाँ पे कलर्स वाले में हम लोग आ जाएंगे और आने के बाद सबसे पहले इसकी टिंट का जो वैल्यू होता है ना, इसे आप लोग को ऐसे इंक्रीज करके प्लस साइड में 28% करना होगा। टेम्प की वैल्यू भी इंक्रीज करके इसे भी प्लस साइड में 28% कीजिएगा। वाइब्रेंस की वैल्यू भी इंक्रीज करके इसे भी प्लस साइड में 28% कर लीजिएगा। सिंपल से गाइज ये सारी सेटिंग आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो कुछ इस टाइप की आपकी पूरी फोटो देखने को मिल जाएगी। और इतना सारा काम कर लेने के बाद आप लोग को कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आपका भाई जो भी सेटिंग बता रहा है सेम उसे आप फॉलो कीजिएगा, 100% आप फोटो को एडिट कर लेंगे। ऊपर साइड में मिक्स टूल के आइकन पे आप लोग क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आप लोग के सामने बहुत सारे कलर्स नजर आएंगे और इन्हीं कलर का यूज करके आपका भाई टोन को क्रिएट करना बताने वाला है। तो सबसे पहले ग्रीन कलर को लेके और इसकी लूमिनेंस की वैल्यू डिक्रीज करके माइनस उनतालीस करेंगे। सेचुरेशन की वैल्यू पूरा डिक्रीज करके माइनस हंड्रेड, ह्यू की वैल्यू भी डिक्रीज करके माइनस हंड्रेड और यहाँ से येलो कलर को लेंगे, इसकी भी सेचुरेशन की वैल्यू डिक्रीज करके माइनस हंड्रेड, ह्यू की वैल्यू भी डिक्रीज करके माइनस हंड्रेड और इसकी लूमिनेंस की वैल्यू भी डिक्रीज करके माइनस छियालीस कर दीजिएगा। सिंपल से गाइस ये सेटिंग कर लेने के बाद ऑरेंज कलर को लेके इसकी सेचुरेशन की वैल्यू कम करके माइनस तेईस कीजिएगा, लूमिनेंस की वैल्यू प्लस साइड में बारह परसेंट करके और यहाँ से आप लोग डन क्लिक कर दीजिएगा। डन आप लोग जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपकी पूरी फोटो कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगी। तो सिंपल से गाइस आप लोग को फोटो के अंदर कलर ग्रेडिंग करने के लिए क्या करना होगा, मिक्स टूल के बगल में ग्रेडिंग के आइकन पे टैप करना होगा और यहाँ पे आप लोग को शैडो वाले में आके अपनी फिंगर से पकड़ के ऐसे घसीट के ना थोड़ा सा आप ब्लू साइड में कर दीजिएगा, बिल्कुल थोड़ा सा। और जिसकी ह्यू की वैल्यू आप लोग 232 रखिएगा, सेचुरेशन को 32%, हाईलाइट वाले सेक्शन में जाके अपने फिंगर से पकड़ के ऐसे थोड़ा सा ना आप लोग यहाँ पे ब्लू साइड में कीजिएगा, जिसकी ह्यू की वैल्यू 223 रखिएगा, सिचुएशन को 35% और ऊपर आप लोग डन क्लिक कर दीजिएगा। कर लेने के बाद गाइस हम लोग का पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका, बहुत ही आसान था हम लोग का पहला स्टेप। लेकिन अगर आप दूसरे स्टेप को अच्छे तरीके से नहीं देखते हैं तो आप फोटो को एडिट नहीं कर पाएंगे।
तो दूसरा वाले स्टेप के अंदर लाइट वाले आइकन पे क्लिक करके कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू प्लस साइड में सत्ताईस परसेंट और इसकी ब्लैक्स की वैल्यू ऐसे डिक्रीज करके माइनस तैंतीस कर दीजिएगा। कर लेने के बाद आप लोग का दूसरा वाला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। बहुत ही आसान तरीका मैं बता रहा हूँ, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो फेस को स्मूथ करने के लिए हम लोग क्या करेंगे ना, साइड में ऐसे स्क्रॉल करके ऊपर आके डिटेल्स के आइकन पे क्लिक करके शार्पन में आके शार्पन अमाउंट को इंक्रीज करके प्लस साइड में छत्तीस परसेंट करके मास्किंग की वैल्यू प्लस साइड में तिरालीस परसेंट कर लीजिएगा। Then दोस्तों ये कर लेने के बाद आप लोग को नॉइज वाले में आना होगा। नॉइस रिडक्शन की वैल्यू प्लस साइड में सत्ताईस परसेंट कीजिएगा और कलर नॉइज में आके और इसकी कलर नॉइस रिडक्शन की वैल्यू प्लस साइड में पच्चीस परसेंट करके स्मूथनेस को हंड्रेड परसेंट कर दीजिएगा। Then दोस्तों ये सेटिंग आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो आप लोग का तीसरा स्टेप भी कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर आप इन तीनों स्टेपों को अच्छे तरीके से देखे हैं तो लास्ट वाले स्टेप को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। उसके बाद आपका भाई वन क्लिक में कैसे फोटो को एडिट करना है ये बताएगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इफेक्ट के आइकन पे आएंगे और सबसे पहले इसकी इफेक्ट वाले में ना टेक्सचर की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में दस परसेंट करेंगे, क्लियरिटी की वैल्यू प्लस साइड में दस परसेंट, डी की वैल्यू प्लस साइड में दस परसेंट कर देंगे। सिंपल से गाइस इसके बाद आप लोग को विग्नेट में आना होगा और इसकी अमाउंट को ऐसे कम करके माइनस साइड में तैंतीस परसेंट, मिड पॉइंट की वैल्यू भी कम करके इसे बाईस परसेंट प्लस साइड में, फेदर की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में पैंतीस पैंसठ परसेंट कर लीजिएगा। Then दोस्तों ये सारी सेटिंग आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो ऑल टू ऑल आपकी पूरी फोटो ना एडिट होके आ जाएगी, जो देखने में काफ़ी औसम एंड फारसी दिख रही है। अगर आप इस टाइप की फोटो को वन क्लिक में एडिट करना चाहते हैं तो मैंने इस फोटो का जो प्रीसेट होता है ना वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, तो प्रीसेट को डाउनलोड करके जस्ट वन क्लिक में आप फोटो को एडिट कर सकते हैं। और इस फोटो को सेव करने के लिए शेयर के आइकन पर क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर दीजिएगा, आपका फोटो गैलरी के अंदर सेव हो जाएगा। तो तब तक के लिए tata bye bye, thanks for watching guys.